तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और AstroGuru Ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने वाले हैं दैनिक राशिफल दिनांक 6 मार्च 2020 शुक्रवार के दिन का। तो आज के दैनिक राशिफल के अनुसार आज का दिन 12 में से 7 राशि वालों के लिए सफलतादायक रहेगा। इन 7 राशियों में आज है वृषभ, मिथुन, कर्क, कन्या, तुला, मकर और कुंभ राशि वाले लोग। वहीं आज अन्य 5 राशि वालों को कार्य क्षेत्र में संभल करके कार्य करना होगा। तो आज फाल्गुन मास शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि है, शुक्रवार का दिन है। तो आज आमल की एकादशी है। इसकी व्रत कथा का महत्व और इसकी विधि के बारे में एक वीडियो हमने बनाया है, जो इसी वीडियो के एंड स्क्रीन पर आपको दिखाई देगा, उसे जरूर आप देखें। तो आज का दिन मान है ग्यारह घंटा तिरयालीस मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छः बज के चालीस मिनट पर और सूर्यास्त होगा शाम छः बज के चौबीस मिनट पर। आज दिन की शुरुआत पुनर्वसु नक्षत्र से होगी और आज सौभाग्य एवं शोभन नाम के दो योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण कर्क राशि में होगा और आज का सर्वश्रेष्ठ मुहूर्त अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के बारह बज के नौ मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के पचपन मिनट तक रहेगा। इस श्रेष्ठ मुहूर्त में आप किसी भी शुभ व नए काम की शुरुआत कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी इस समय अवधि में आप कर सकते हैं। यह मुहूर्त बहुत ही श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल नौ बज के एक मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के एक बज के बयालीस मिनट तक अशुभ समय रहेगा। इस समय अवधि में आप किसी भी शुभ कार्य की शुरुआत नहीं करें। और आज राहु काल रहेगा दिन के ग्यारह बज के चार मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के बत्तीस मिनट तक राहु काल रहेगा। इस दौरान किसी भी प्रकार का लेन देन का काम आपको नहीं करना चाहिए या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आपको नहीं करना चाहिए और किसी को भी धन आदि उधार में इस समय अवधि में आपको नहीं देना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा पश्चिम दिशा में। तो आज के दिन आप पश्चिम दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ मांगलिक व नए कार्य की शुरुआत नहीं करें। पश्चिम दिशा की आप यात्रा भी नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता की यथाशक्ति पूजा आराधना करके अथवा इष्ट देवता के नाम मंत्रों का उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है शुक्रवार का दिन है। आज का दिन देवी लक्ष्मी जी को समर्पित है। तो शुक्रा, शुक्रवार के दिन देवी लक्ष्मी जी की आराधना करने से आर्थिक संकटों का जीवन में हमको सामना नहीं करना पड़ता है। वैसे आज के दिन आप भगवान नारायण की भी पूजा करते हैं तो इससे माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा मिलती है, सुख सौभाग्य की वृद्धि होती है। तो शुक्रवार के दिन किए जाने वाले कुछ विशेष उपाय इस प्रकार से हैं। इन्हें पूर्ण श्रद्धा और विश्वास, विश्वास के साथ यदि किया जाए तो माता लक्ष्मी जी की विशेष कृपा हमको मिलती है। तो वे उपाय इस प्रकार से हैं।
इस दिन शाम के समय अपने घर के ईशान कोण में पूर्व दिशा में शुद्ध घी का दीपक आपको जलाना चाहिए। उस दीपक में रुई के स्थान पर लाल धागे का प्रयोग आपको अवश्य करना चाहिए, क्योंकि लाल रंग जो होता है माता लक्ष्मी जी को अति प्रिय होता है। लाल रंग की बत्ती बना करके मिट्टी के दीपक में गाय का शुद्ध घी उसमें डालना चाहिए और उसमें से थो, उसमें थोड़ी सी केसर डाल करके उसे जलाना चाहिए और माता महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का यथाशक्ति उच्चारण करना चाहिए। इसी के साथ इस दिन गरीबों को सफ़ेद वस्तुओं का दान आपको अवश्य करना चाहिए। यह बड़ा ही शुभ फलदायी होता है। दूसरा उपाय इस प्रकार से है। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी को प्रसन्न करने के लिए एक श्रीयंत्र होता है जो माता लक्ष्मी जी का ही स्वरूप माना जाता है। इस श्री यंत्र को अपने घर में आप लाएं। यदि आपके घर में यह पहले से उपलब्ध है तो शुक्रवार के दिन शुद्ध गाय के दूध से इसका अभिषेक करना चाहिए। अभिषेक के जल को फूल के द्वारा अपने पूरे घर में छिड़काव कर देना चाहिए और विधिवत श्री यंत्र का पूजन करने के बाद इस यंत्र को अपने घर में तिजोरी या धन रखने के स्थान पर रख देना चाहिए। तो ऐसा प्रति शुक्रवार को करने से घर में धन का स्थायित्व रहता है, माता महालक्ष्मी जी की विशेष कृपा मिलती है, धन समृद्धि हमारी दिनों दिन बढ़ती रहती है। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपको क्या खास उपाय करना चाहिए, आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। तो मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके परिवार में सुख और शांति का वातावरण रहेगा। इन सभी के पीछे आपका भी बड़ा श्रेय रहेगा, क्योंकि आप भी बहुत से ऐसे कार्यों को अंजाम देने वाले होंगे जो पारिवारिक जीवन के लिए काफ़ी हितकर रहेगा। परिवारजनों के साथ आप किसी धार्मिक स्थल की यात्रा पर जा सकते हैं। घर परिवार में शुभ मांगलिक आयोजन होने के योग ज़्यादा रहेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि बड़ों के साथ व्यवहार करते समय सुशील बने रहें, अपनी निराशा को दबाने का प्रयत्न करें। यह करने की तुलना में कहना आसान है, लेकिन आपको कूटनीतिक धैर्यवान होना पड़ेगा। कोई दूसरा रास्ता आपके लिए नहीं रहेगा। यदि आप अच्छे मूड में नहीं हैं तो आपके बच्चे को उसी के लिए कुछ कीमत चुकाना पड़ सकती है। इसलिए आज सकारात्मक रवैया आप बनाए रखें तो आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज आपका जो मिलनसार स्वभाव है वह आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। यदि आप अविवाहित हैं तो इस समय किसी खास के साथ घुलने मिलने का अवसर आपको मिल पाएगा या कोई विवाह प्रस्ताव भी आपको मिल सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आपके कार्य क्षेत्र में कड़ी मेहनत के कारण आपकी पदोन्नति हो सकती है। कारोबार अच्छा रहेगा, नौकरी में तरक्की के योग रहेंगे और कार्यभार अधिक होने से थकान व तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है। आज तनाव मुक्त होकर के काम करेंगे तो अच्छी उन्नति आप कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज बेवजह की यात्रा पर जाने से आपको बचना चाहिए और अपने स्वास्थ्य का विशेष ख्याल करना चाहिए। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है।
तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात लक्ष्मी नारायण भगवान के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें और लक्ष्मी नारायण भगवान को कच्चे दूध से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके वस्त्र अर्पण करें। ऋतुफल, मिठाई और पंचमेवा का भोग अर्पण करके श्रीफल चढ़ा करके उनकी आरती उतारें और यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके शत्रु पक्ष पराजित होंगे और पुराने कर्ज से मुक्ति के योग ज्यादा रहेंगे। आर्थिक सामाजिक उन्नति, शत्रुओं पर विजय, धार्मिक यात्रा, संतान पक्ष से सुख प्राप्ति के योग रहेंगे। आपके घर परिवार में उन्नति के लिए अच्छा समय आएगा, इसलिए आज भाई बहन इत्यादि से संबंध और सहयोग अच्छा रहने की संभावना भी अधिक रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अपने खर्चों पर नजर बनाए रखें क्योंकि आप सीमा से बाहर जा सकते हैं। पारिवारिक जीवन को लेकर मन कुछ अप्रसन्न या असंतुष्ट रह सकता है। परिवार को लेकर जिम्मेदारियां बढ़ने की संभावना रहेगी, इसलिए अपनी जिम्मेदारियों को निभाने का पूरा प्रयत्न करें। किसी भी स्थिति और परिस्थिति को देखते हुए काम करना आज आपके लिए काफी हितकर रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो पति पत्नी आप दोनों एक दूसरे के साथ खुलकर बातें करते दिखाई देंगे और आपको अपने जीवन साथी को समझने का भरपूर अवसर मिल पाएगा, जिसका लाभ भी उठाना आज आपके लिए आवश्यक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए शुभ फलदायी रहेगा। मेहनत के बेहतर परिणाम आपको मिल पाएंगे। कारोबार में लाभकारी सौदे आप कर पाएंगे। व्यापारिक रुकावटें आपकी दूर होगी। नए निवेश के अवसर आपको मिलेंगे, जिनसे भविष्य में अच्छा लाभ आप प्राप्त कर सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो इस समय आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा, पहले से स्वास्थ्य आपका उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में अथवा अपने पूजा स्थल पर माता महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को एक लाल कपड़े के ऊपर विराजित करें। गंध पुष्प अक्षत के द्वारा महालक्ष्मी जी का पूजन कर लेवें। श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें। ऋतुफल और मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके लाल पुष्प अर्पण करें और कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन आपके लिए आर्थिक स्तर पर बेहद फायदेमंद साबित हो सकता है।
और आय के नए स्रोत मिलने की उम्मीद ज़्यादा रहेगी। कहीं से अप्रत्याशित लाभ के भी योग रहेंगे। नई संपत्ति या वाहन खरीदने के भी प्रबल योग बन रहे हैं। यह समय निवेश करने के लिए बेहतर कहा जा सकता है। आपकी जन्म राशि के अनुसार विद्या, अभ्यास, संतान से संबंधित मामलों में आपको अनुकूलता मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आज विशेष करके आप अपने क्रोध पर नियंत्रण और वाणी पर संयम अवश्य रखें। इस समय बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ख्याल रखना भी आपके लिए अति आवश्यक रहेगा। आज आप नकारात्मक विचारों से भी बचे रहें, अन्यथा परिवार में कलह उत्पन्न होने की संभावना ज़्यादा रहेगी। किसी जानकारी की सलाह, जानकार व्यक्ति की सलाह लेकर के कार्य क्षेत्र में आप आगे बढ़ते हैं तो वह आपके लिए काफ़ी लाभप्रद सिद्ध होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ परेशानी आएगी, क्योंकि जीवन साथी का स्वास्थ्य इस समय थोड़ा सा खराब रह सकता है। ऐसे में आपको उनका सहयोग करते हुए उनकी सही प्रकार से देखभाल करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज नौकरी पेशा लोगों को कार्य क्षेत्र में कोई बड़ी ज़िम्मेदारी मिल सकती है। अनावश्यक खर्चों पर नियंत्रण बनाए रखें, व्यापार व्यवसाय लाभप्रद रहेगा, लेकिन अनावश्यक खर्च बढ़ने से आर्थिक स्थिति आपकी कमजोर भी हो सकती है। आज खर्चों पर नियंत्रण रखना आपके लिए जरूरी रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आरोग्य की दृष्टि से पूरा दिन आपके लिए अनुकूलता लिए हुए रहेगा, यानी आज आपका स्वास्थ्य बेहतर रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। तो आसमानी रंग के प्रयोग का, रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में माता महालक्ष्मी जी की मूर्ति अथवा तस्वीर का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवे। लाल पुष्प अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई और खीर का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और महालक्ष्मी जी की यथाशक्ति स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में की गई मेहनत का फल आपको अवश्य मिलेगा। हालाँकि अपने अध्यापकों, गुरुजनों के साथ अच्छा व्यवहार आपको बनाए रखना होगा। विदेश या दूर में शिक्षा ग्रहण करने वाले विद्यार्थी वर्ग को सफलता के योग ज़्यादा रहेंगे। इस समय अवधि में बहुत शानदार आपके लिए लाभ मिलने वाला है, क्योंकि इस समय आप गुरु की सकारात्मक दृष्टि प्राप्त कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज का दिन वैसे मिला जुला भी रहेगा। कार्यभार की अधिकता से जरूरी कामों को समय कम दे पाएंगे, इसलिए क्रोध की अधिकता हो सकती है। मानसिक और शारीरिक रूप से थकान का अनुभव होगा। अनावश्यक खर्च बढ़ने और आर्थिक कमजोरी बढ़ने से आपको तनाव उत्पन्न हो सकता है। तो तनाव मुक्त होकर के काम आप करते रहें तो आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज दाम्पत्य जीवन को सुखमय बनाए रखने के लिए आपको प्रेमपूर्ण व्यवहार करने की आवश्यकता रहेगी।
जीवन साथी की बात को महत्व देना भी आज आपके लिए ठीक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए अच्छा रहेगा। संपर्कों के जरिए प्रगति के नए अवसर प्राप्त कर पाएंगे, जिससे ऊर्जा व उत्साह में आपके बढ़ोतरी होगी। इसके अलावा पैतृक संपत्ति से धन लाभ के प्रबल योग बनेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज बेवजहों की यात्रा से बचना आपके स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। तो गुलाबी रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता महालक्ष्मी जी के पास गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके गंध पुष्प अक्षत के द्वारा महालक्ष्मी जी का पूजन कर लेवें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से महालक्ष्मी जी की आरती उतारें और यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के बीज मंत्र का भेंट करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक दृष्टिकोण से समय आपके लिए अनुकूल रहेगा। इस समय माता पिता और बड़े बुजुर्गों के साथ रिश्ते मजबूत होने के संकेत रहेंगे। परिवार में भी सहयोग से कुछ नया कार्य सफल होने की संभावना अधिक रहेगी। आपसी सामंजस्य अच्छा रखने से हर तरह की समस्याओं का समाधान कर पाएंगे और किसी भी कार्य को आसानी से आप पूरा कर पाएंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज संतान पक्ष से निराशा आपको मिल सकती है। बच्चे की पढ़ाई पर खास ध्यान देना आवश्यक रहेगा। समस्याओं को सुलझाने के लिए किसी की सलाह लेना आपके लिए ठीक रहेगा। आज जो है बुजुर्गों के आशीर्वाद से कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, लेकिन क्रोध पर और वाणी पर आज आपको संयम बनाने की आवश्यकता ज़्यादा रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके शादीशुदा जीवन में यह समय खुशहाली लेकर के आया है। इस समय आपको अपने ससुराल पक्ष से भी लाभ के योग रहेंगे, प्रशंसा मिलेगी। संभावना है कि आपको कोई उपहार भी प्राप्त हो जाए। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आर्थिक रूप से लाभप्रद रहेगा। कारोबार में अच्छा मुनाफा, यदि आप नौकरी करते हैं तो उसमें तरक्की के योग रहेंगे। प्रॉपर्टी और शेयर मार्केट में निवेश करने से अच्छा लाभ प्राप्त कर पाएंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज कुछ पेट से संबंधित तकलीफें आपको परेशान कर सकती है, लेकिन खान पान पर संयम रख करके कुछ हद तक आप अपने आप को नियंत्रित कर सकते हैं, स्वास्थ्य को ठीक बनाए रख सकते हैं। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को गाय के कच्चे दूध में थोड़ी सी केसर मिला करके स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके लाल वस्त्र अर्पण करें, श्रृंगार की सामग्री चढ़ावें, ऋतुफल मिठाई और खीर का भोग अर्पण करके लाल पुष्प की माला अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी श्रद्धा से आरती उतारें, यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। कुछ शुभ कार्य में सफलता आपको मिल पाएगी। आपके खर्च भी आपकी आमदनी के अनुपात में होते रहेंगे, लेकिन धन का अन, लेकिन धन का अभाव नहीं होने से आपको प्रसन्नता की अनुभूति होगी। आपकी मुलाकात इस समय समाज के प्रतिष्ठित लोगों से हो सकेगी, जिनका अनुभव आपके काफी काम आ सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन को लेकर मन कुछ अप्रसन्न या असंतुष्ट रह सकता है। आप कंफ्यूजन तथा तनाव में भी हो सकते हैं, जिसके कारण कार्य क्षेत्र पर इसका प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है। निर्णय लेने की क्षमता कमजोर होने के कारण परेशानियां ज्यादा हो सकती है और आप अपने कामकाज में सफलता कम प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए आज आपको तनाव मुक्त होकर के काम करने की आवश्यकता अधिक रहेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम में पड़े जातकों को इस समय अच्छे फल मिल पाएंगे। आप अपने प्रियतम को अपने मित्रों से मिलवा सकते हैं। इस दौरान संभावना है कि प्रेमी को आपकी पसंद नापसंद जानने का अवसर भी मिल पाएगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो बेरोजगारों को रोजगार के अच्छे अवसर प्राप्त हो सकेंगे। व्यापारी वर्ग को थोड़ी अड़चने जरूर आ सकती हैं। कार्य क्षेत्र में कार्यभार बढ़ेगा और खर्च की अधिकता से आर्थिक स्थिति आपकी कमजोर हो सकती है, इसलिए विशेष करके खर्चों पर आप नियंत्रण बनाए रखें। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज शारीरिक स्वास्थ्य को उत्तम बनाए रखने के लिए उत्तम खान पान का प्रयोग करें और नियमित दिनचर्या का आप पालन करें तो आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक आठ है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। तो हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान लक्ष्मी नारायण जी के मंदिर में गाय के शुद्ध घी का दीपक जला करके लक्ष्मी नारायण भगवान को गंगा जल व पंचामृत से स्नान करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके वस्त्र अर्पण करें। ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें। तुलसी पत्र भी चढ़ावें। एक श्रीफल अर्पण करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को इस, आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप इस समय हर क्षेत्र पर अपना रुतबा कायम करने में सफल रहेंगे, जिससे दूसरे लोग आपसे प्रेरणा भी लेंगे। आपको अच्छे मित्रों की संगति और उनसे अच्छा लाभ व सहयोग मिल पाएगा। इससे आपको आर्थिक फायदा भी होगा। आपको अपनी आमदनी में अचानक से लाभ प्राप्त होता दिखाई देगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपके सगे संबंधियों से संबंध खराब हो सकते हैं। इस समय बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ख्याल रखना भी आवश्यक रहेगा। आप किसी भी कार्य को सोच समझ करके पूर्ण जिम्मेदारी और ठोस निर्णय के साथ करने का प्रयत्न अवश्य करें, जिससे कि आपको समय के अनुसार कामयाबी अच्छी प्रकार से प्राप्त हो सके। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज जीवन साथी को किसी भी प्रकार का उपहार देना आपके लिए ठीक रहेगा। इससे दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज कारोबार के सिलसिले में यात्रा भी आपकी हो सकती है। इसके अलावा आज नए लोगों से मुलाकात भी हो सकती है। व्यक्तिगत स्वार्थ आपके ऊपर ज़्यादा हावी हो सकता है, इसलिए स्वार्थ को छोड़ करके परमार्थ के कार्यों में सहयोग प्रदान करना आज आपके लिए ठीक रहेगा। उसका सकारात्मक प्रभाव आपको अपने कार्य क्षेत्र पर देखने को मिलेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज न केवल अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखें, बल्कि आज वाहन आदि चलाने में सावधानी बरतें तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक एक है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। तो बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में माता महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को एक पटले के ऊपर लाल वस्त्र बिछा करके विराजित करें। महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को केसर मिले हुए दूध से अभिषेक करावें। पुनः शुद्ध जल से स्नान करा करके वस्त्र आदि चढ़ा करके श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें। ऋतुफल, मिठाई और खीर का भोग अर्पण करके एक श्रीफल चढ़ावें, कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज आपको जो है यात्रा पर जाने के अवसर भी मिल सकते हैं। संभव है कि यह यात्रा विदेश या दूर की भी हो सकती है। इस दौरान अपने आंख कान आपको खुले रखना चाहिए ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त कर पाएँ। इसके साथ ही शुक्र ग्रह के राशि परिवर्तन से आपको उन्नति के योग प्रबल रहेंगे और साथ ही भाग्य का साथ मिलने से आपकी मेहनत का फल आपको ऊंचाइयों की ओर ले जाएगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपने सगे संबंधियों से सामान्य संबंध बनाए रखें तथा इन्हीं स्थितियों में माता-पिता से संबंध खराब भी हो सकते हैं तथा माता-पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं उत्पन्न रहेगी। इसलिए शत्रु पक्ष तनाव उत्पन्न भी इस समय आपके लिए कर सकता है। शत्रुओं से आज विशेष सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। आज विशेष करके परिवारजनों के स्वास्थ्य का भी आप ख्याल रखें और माता पिता का भी ख्याल रखें तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो प्रेम में पड़े जातकों के लिए यह समय तनावपूर्ण रहेगा। प्रेमी जन के साथ वाद विवाद के परिणाम स्वरूप आपका मन किसी भी कार्य में कम लगेगा। इससे आपको मानसिक तनाव में वृद्धि होगी। यदि आप शादीशुदा है तो दाम्पत्य जीवन आपका सामान्य बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो कारोबार की स्थिति आपके लिए सामान्य रहेगी। सफलता के कई अवसर आपके हाथ आएंगे, लेकिन काम का बोझ बढ़ने से कई अवसर आपके हाथ से फिसल भी सकते हैं। इसलिए अवसरों को अपने हाथ से आप जाने नहीं दें और कहीं भी निवेश करने से आप बचे रहें। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो कुछ शारीरिक कष्ट होना संभावित है। हालांकि नियमित दिनचर्या का आप पालन करते हैं तो आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। तो पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता महालक्ष्मी जी के पास गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें, गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें, लाल वस्त्र अर्पण करें, श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें, ऋतु फल में अनार का फल अर्पण करें और खीर का भोग लगा करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें। यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु। तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि कोई नजदीकी या प्रिय व्यक्ति मानसिक शांति बनाए रखने में आपके लिए काफी मददगार साबित होगा। आपके भाई बहनों के लिए समय काफी अच्छा रहेगा। इस समय आप उनकी मदद के लिए सबसे आगे खड़े नजर आएंगे, जिसके चलते उन्हें अच्छा लाभ हासिल हो पाएगा। लाभ मिलने के बाद घर परिवार में आपकी छवि पर सकारात्मक प्रभाव आपको दिखाई देगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। मानसिक चिंताओं के कारण तकलीफ होना भी संभावित है या किसी रिश्तेदार को लेकर चिंता ज्यादा हो सकती है। धन अचल संपत्ति प्राप्ति में कोई व्यवधान आपको उत्पन्न हो सकता है। किसी भी तरह की तनाव उत्पन्न होने की कोशिश आप नहीं करें, इसलिए इस समय में किसी भी कार्य को करने में सावधानी बरते तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके निजी जीवन में चल रही तनातनी आपके जीवन में बाधाएं डालने का काम करेगी। इस दौरान अपने जीवन साथी की से बात बात पर नाराज होना आपके लिए ठीक नहीं रहेगा। प्रेमपूर्ण व्यवहार करना आज आपके लिए ठीक रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए मिला जुला परिणाम देने वाला होगा। व्यापार में वैसे लाभ के अवसर मिलेंगे, लेकिन उनके लिए कड़ा परिश्रम आपको करना पड़ेगा। कार्यों में सफलता मिलने से नई ऊर्जा का अनुभव भी आप प्राप्त कर सकेंगे। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो जो लोग पहले से किसी बीमारी से ग्रस्त नहीं हैं, उन्हें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं रहेगी। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में या अपने पूजा स्थल पर माता महालक्ष्मी जी के लिए गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावे, महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को गुलाब के जल से स्नान करावें, पुनः शुद्ध जल से स्नान करवा करके श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें, मिठाई और ऋतुफल में अनार का भोग अर्पण करें, एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें, यथाशक्ति महालक्ष्मी जी के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। तो मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप अपनी मेहनत और लगन से अच्छा मुनाफा हासिल कर पाएंगे। आपके काम की सराहना खुद आपके अधिकारी वर्ग करेंगे, जिससे आपको, जिसके फलस्वरूप किसी तरह का बोनस इत्यादि भी मिलने के योग रहेंगे। घर परिवार में आपको सुकून और शांति का अनुभव प्राप्त हो सकेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि सगे संबंधियों से सामान्य व्यवहार बनाए रखने का प्रयत्न अवश्य करें। अपने कार्य व्यवसाय में किसी को जोड़ने का प्रयत्न भी करें, अन्यथा आपको परेशानियों का सामना भी करना पड़ सकता है और अनावश्यक विवाद भी उत्पन्न हो सकता है। आज जल्दबाजी में किसी भी प्रकार का निर्णय लेने से आपको बचना चाहिए, वरना आपका कोई बड़ा भी नुकसान हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आज प्रेम में पड़े जातक प्रेम का आनंद ले पाएंगे। वैवाहिक जातकों में अच्छे परिणाम आज नजर आ रहे हैं। आपका जीवन साथी आपको कोई शुभ समाचार दे करके आपको आश्चर्यचकित भी आज कर सकता है। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। लंबे समय से अटकी योजनाएं पूरी हो सकती है। कार्यभार अधिक होने से शारीरिक और मानसिक रूप से थकान व तनाव महसूस करेंगे। खर्च की अधिकता रहेगी। आज खर्चों पर नियंत्रण रखना आज आपके लिए आवश्यक रहेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज उत्तम स्वास्थ्य को पाने के लिए आपको नियमित दिनचर्या और खान पान पर थोड़ा सा संयम बरतना होगा। आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। तो नीले रंग का प्रयोग कार्यक्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात माता महालक्ष्मी जी की प्रसन्नता के लिए पूजन स्थल पर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलावें। महालक्ष्मी जी की प्रतिमा या मूर्ति का गंध पुष्प अक्षत के द्वारा पूजन कर लेवें। लाल वस्त्र और लाल पुष्प की माला अर्पण करें। ऋतुफल में अनार का भोग अर्पण करें और थोड़ी सी खीर का भोग लगा करके एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और महालक्ष्मी जी के बीज मंत्रों का बैठ करके जाप करें।
तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि शादीशुदा जातकों के लिए समय काफी अच्छा रहेगा, क्योंकि आपकी संतान को उन्नति मिल पाएगी, जिससे आपका आत्मबल बढ़ेगा और उनका भी आत्मबल बढ़ेगा। घर परिवार में किसी शुभ कार्यक्रम का आयोजन हो सकता है, जिससे आपको अच्छे पकवान आदि खाने का अवसर मिल सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके स्वभाव में परिवर्तन होने के योग रहेंगे। इस बदलाव से आपका किसी से भी झगड़ा होने का भी योग बन सकता है, इसलिए क्रोध पर विशेष करके संयम बनाए रखें। संभावना अधिक रहेगी कि यह झगड़ा कार्यस्थल पर हो, सहकर्मी से हो, जिससे आपकी छवि को भी नुकसान हो जाए। आज विशेष करके माता-पिता से संबंधों में आपके दरार पड़ सकती है। उनसे प्रेमपूर्ण व्यवहार करें और उनका आशीर्वाद लेकर के किसी काम की शुरुआत करें तो दिन आपके लिए सफलतादायक सिद्ध होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें, यदि आप अपने जीवन साथी को खुश करना चाहते हैं तो इस समय उनको कोई उपहार देने की कोशिश करें या उनको प्रसन्न रखने के लिए प्रेमपूर्ण व्यवहार करें। किसी प्रकार का समर्पण यदि आपको करना पड़े तो वह भी करें, जिससे आपकी लाइफ की गाड़ी बेहतर चलती रहे। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज का दिन मिला जुला परिणाम देने वाला है। कारोबार की स्थिति वैसे यथावत बनी रहेगी। कठिन परिश्रम से सभी कार्य आपके सफल होंगे और मित्रों का भी पूरा सहयोग समय के अनुसार मिलेगा। सौदे कहीं कर रहे हैं तो संभल करके करें, अन्यथा किसी बड़े नुकसान की संभावना भी बन रही है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज वाहन का प्रयोग सावधानी से करें और खान पान पर संयम बरतें तो स्वास्थ्य आज आपका उत्तम बना रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका लाल रंग है। तो लाल रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न, संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को स्थापित करें एक लाल वस्त्र के ऊपर और महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को पंचामृत से स्नान करावे। पुनः शुद्ध जल व गुलाब जल से स्नान करवा करके लाल वस्त्र अर्पण करें, श्रृंगार की सामग्री अर्पण करें, लाल पुष्प की माला अर्पण करें, ऋतुफल मिठाई का भोग अर्पण करें और एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके महालक्ष्मी जी के स्तोत्र अथवा नाम मंत्रों का 108 बार जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आप में विनम्रता का भाव उत्पन्न होगा, जिससे आप घर परिवार में हर, हर सदस्य की मदद के लिए तत्पर भी रहेंगे। आप यदि अपने कार्य क्षेत्र में परिवर्तन या बदलाव लाने का विचार कर रहे हैं तो उसके लिए समय आज आपके लिए श्रेष्ठ रहेगा और विद्यार्थी वर्ग को इस समय जटिल विषयों को समझने में थोड़ी सी ज़्यादा परेशानी हो सकती है, इसलिए मन को एकाग्र करते हुए आज आपको मेहनत करना होगी तो कार्य क्षेत्र में भी अच्छी सफलता आपको मिलेगी।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। निजी जीवन में कोई अज्ञात भय आपको मानसिक परेशानी दे सकता है, इसलिए आज आपको विशेष सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। आज घर और अपनी सुख सुविधाओं की वस्तुओं पर अपना खर्च आज ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे आपके सुख संसाधनों में वृद्धि तो होगी, लेकिन इसका लाभ उठाने के लिए आज आपको खर्च अधिक करना होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो इस समय जो है अपने जीवन साथी की बात को महत्व देना आपके लिए ठीक रहेगा। जीवन साथी को प्रसन्न करने के लिए कहीं यात्रा पर जाना साथ जाते हैं तो वहां आप जा सकते हैं, इससे घर परिवार का माहौल आपके लिए काफ़ी अनुकूल बना रहेगा। आज व्यापार व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आज कारोबार में अच्छा मुनाफा, यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो नौकरी आदि में तरक्की मिलने की संभावना अधिक रहेगी। इसके अलावा आकस्मिक धन लाभ के योग भी बनेंगे। आमदनी बढ़ने से मानसिक सुख शांति की प्राप्ति होगी और परिवार के साथ किसी धार्मिक तीर्थ स्थल की यात्रा पर आप जा सकते हैं। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज तनाव मुक्त होकर के काम करना आपके शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए ठीक रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। तो बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आज अधिक से अधिक आप करते हैं तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी प्रकार के विघ्न संकट व बाधाओं से मुक्ति पाने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है कि प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में माता महालक्ष्मी जी की प्रतिमा को एक पटले के ऊपर लाल वस्त्र बिछा करके उनकी प्रतिमा को विराजित करें और महालक्ष्मी जी को पंचामृत से स्नान करावें, पुनः गंगा जल से स्नान करावें। शुद्ध जल से स्नान करवाने के पश्चात लाल वस्त्र अर्पण करें, लाल पुष्प की माला चढ़ावें, गंध पुष्प अक्षत के द्वारा श्रद्धा पूर्वक पूजन कर लेवें और ऋतुफल, मिठाई और खीर का भोग अर्पण करें। एक श्रीफल चढ़ा करके कर्पूर से उनकी आरती उतारें और बैठ करके महालक्ष्मी जी के बीज मंत्रों का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।